लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें गवाहू के बैयानात को मद्दे नज़र रखते हुए अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि जकू का खूल धर्मा ने ही किया है अदालत धर्मा को गुरेहगार मानते हुए उसे उम्र कैद की सजा सुनाती है लेजर लेए सब्सक्राइब करें झाल झाल लड़र भी लड़रे किमावा इस खरो जी लुडिए जाँ, अजिए किमाई है। कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो और दो कर दो नमस्ते, नमस्ते जिसाला की बहन सबूइक नमस्ते बावशी नमस्ते जोकरी तुई है ना धर्मा की बहन, हाँ क्यों धर्मा कहा है, पालुम नहीं सच सच बता दे वरना ऐसी हालत करूँगा कि तेरा भाई तेरी शकल भी नहीं पहचान पाए तुक ते शकल तो तेरी मैं बिगाड़ूंगा सारे कि तेरा मालक भी तुझे पहचान ना सकता फर्मा तु? बड़क मेरे अलाके से मेरा नाम मिटाने का खाव छोड़ दो वरना मैं तुम सब को खत्म कर दूँगा आहां हम तुम्हें मिटाना नहीं कुछ बनाना चाहते हैं धर्मा मगर हमारी ये बात ना तु मानते हो और ना सुनते हो धर्मा किसी की बात नहीं सुनता सिर्फ अपनी बात सुनाना जानता है एक बात कान खोल कर सुन लो आज के बात तुम्हारे किसी आदमी ने मेरे अलाके में कदम रखा तो उसके लाश ही वापस आएगी क्यों जग्गु दादा कहा गई तुम्हारी बहादरी कहा गई तुम्हारी ताकत है जाने से पहले तो सर उठाकर के है रहे थे कि जग्गु दादा को शेर का शिकार करना खूब आता है अब क्या हुआ जूगईना गर्दन CHोटे हाँ बड़े ये बिल्ली मार शेर का शिकार क्या करेगा बिल्कुल नहीं जाओ मिया जाकर कहीं चुवे ढूंडो धर्मा को मिटाना तुमारे बस की बात नहीं है मेरे बस में क्या है और क्या नहीं है सेट ये मैं तुम्हें दिखा कर रहूँगा धर्मा ने जे मेरी आखे अपने इलाके और तुम लोगों के सामने जुकाई है अब मैं भी उसकी आखे सारी दुनिया के सामने ना जुका दूँ तो अपने बाप की अउलाद नहीं हराम की अउलाद होंगा हराम की आखरी सब कब तक चलेगा भया मैं पूछती हो यह खुन खराबे की जिंदेगी कब तक चियोगे तुम कोंडा गर्दी दादा गरी का नतीजा तो देख लिया ना आज एक चकू बीच बाजार में तुम्हारे बेहन के बाल खीचने की जुड़त की खल कोई दूसरा चकू उसका आचल भी तो कीच सकता है दर्मा की बहन का आचल खेंचने वाला इस दुनिया में पैदा नहीं हुआ अगर किसी ने हिम्मत कही तो उसी आचल को उसका कफन बना दूगा फिर भी नतीजा तो वही होगा ना खोन खराबा बुराई कांध हमेशा बुराई ही होता है भाईया जरह सोचो भाईया जब भी तु महाले से गुजरते हो इंसान तो इंसान पंची परन्दे भी डरते हैं और ये सब मुझे बिलकुल अच्छा नहीं लगता क्योंकि इंसान जहां भी रहे प्यार और इज़त से रहना चाह करते हैं इस जमाने मुझे डरता नहीं वो किसी की इज़त नहीं करता है इस महले के लोग भी मेरे डर से यहां समगलिंग नहीं करते हैं चैस गाजा नहीं बिखता है यहां घरकियों का विपार नहीं होता वो गुता जिसे मैंने आज सबक सिखा है वो भी इस महले में यही क मगर मेरे जीते जी यहां किसी की हिमत नहीं जो गंदे काम कर सके आखिर यह सब कब तक चलेगा भाया यह खौन खराबे की जिंदगी कब तक चियोगे तुम खुंडा गद्धी दादा करी का नतीजा तो देख लिया ना आज एक जगू बीच बाजार में तुम्हारे बेहन के बाल खीचनी की चुड़त भी खल कोई दूसरा जगू उसका हाँ चलते तो कीच सकता है मा की वहां कैसे जगू की ऐसा जगू अब पैदा नहीं होगा जगू साथे खुछ रहते हैं जग दिने मज़ में है साथे एरे रा जल्दी दारु जल्ब अब भंग भी जाएगी भंग आरे लारे अब भंग भी आरे अजय–जय, यह सराकों एतारा करना elaborणार kर पैंसे जय यहीन, जयांesome इसती मांसेती लिए मुत्र बंग ने रंग जमाया, पीते संग समझ में आया मैं कैसा बन गया, मैं वैशा बन गया यशा इस दुनिया ने बनाया बंग ने रंग जमाया, पीते संग समझ में आया पहले ही रगडे में देख तमाशा प्यारे पहले ही रगडे में देख तमाशा प्यारे सर पे रख के बाओ भाग गए घम सारे दूल गया मैं सच कुछ अतना नाम भी याद ना आया अंग ने रंग जमाया, पीते संग समझ में आया अंग ने रंग जमाया, पीते संग समझ में आया क्रिंग के भाग में आया आया, नाम आया, क्रिंग कूँ प्रट difference कॉ अंबर गिर गए नीचे सीधा सरग में पहुंचा अपने अखिया मीचे मैं परियों के देश से लेकिन वापस कैसे आया संग नरंग जवाया पीचे संग समझ में आया संग नरंग जवाया पीचे संग समझ में आया मैंने थोड़ी पेकर पीश्री आगल खोले मांग ले जाओ तो क्या है ये दुनिया मुझसे बूले दुनिया मुझसे बूले धीट से मुझको याद नहीं मैंने क्या फरमाया संग नरंग जवाया पीचे संग समझ में आया मैं कैसा बन गया मैं वैसा बन गया जैसा इस दुनिया ने बनाया थे जुनिया वाया संग समझ में आया थे बनाया धुनिया मुझसे बूले आगे आगश मारा क्यों आग क्यों ने जोवार। थे जोटी आग्या वैं खीवे है और फॉले जो, I love you too, bye-bye कोशिश कीजिए, मैं माफी चाहता हूँ कि आपकी इजाज़त के बगार, मैं कम्मो को घुमाने ले गया था सुनिए, वीजे और कम्मो एक दूसरे से प्यार करते हैं हाँ धर्मा भईया, दिवी जो कहती है, वो सच है मैं कम्मो से बात करूँगा, अगर उसने कहा यह बात ठीक है तो ठीक है, नहीं तो मैं तेरी हड़ियं तोर दूँगा कम्मो, ए कम्मो क्या बात है भीया तेरा वीजे से क्या रिष्टा है कमो तरी खामुशी मुझे कुछ भी करने पर मजबूर कर दे सासर बता इसे पहले कि मेरा घुसा कहर बन के उसमे तूट पड़े वो कहता है कि वो तुसे शादी करेगा मुझ सच कह रहा है भीया अंचे बंगलों में रहने वाले बिगड़े रईसजादों को मैं अच्छी तरह जानता हूँ यह प्यार की जूटे वादे तो कर लेते हैं निवाने इनके खुन में नहीं ऐसी बात नहीं है भीया विजय और उनकी बेहन उन अमीरों में से हैं जिन्हें दौलत के साथ-साथ शराफत भी विरासत में मिली है मुझे तो अभी यकीन नहीं आ रहा हूँ मैं जानती थी तुम यकीन नहीं करोगे इसलिए इसके बारे में मैंने आज तक तुम्हें कुछ नहीं कहा लक्ष्मी बेन तो खुद कह रहे थी कि वो रिष्टे के लिए बात करने आएगी वो वेचारी कैसे हैगी मैंसे बुसे में नाजेने क्या कुछ कहकर आ गया हूँ तो यह काम का मेरी तस्व विजय से माफि मांग लेना हूँ कहना मैं बहुत शर्मिंदा हूँ इसमें शर्मिंदा होने कोई बात नहीं कम्मू धर्मा भया ने वही किया है जो भाई को करना चाहिए आम मैं नाजा जरूर होता अगर वो हमारी शादी पर राजी नहीं होते कैसे राजी नहीं होते? मुझे मेरी भया पर पूरा यकीन है अब तो वो यह सपना भी देखने लगे है कि जल्दी हो जाह अब मैं उसकी इज़त को मिट्टी में मिला दूँगा और मेरे जीते जी ऐसा कभी नहीं हो सकता इसलिए तो जगू तेरी मौत का सामान अपने साथ लेकर आया है Tु हकोदी!! lines work! व夏 этот क्यमा है 답े फclock stitches! व, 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 शामाख के थामा इसलिए prophetic प्लिएिस ए लेच Спा Griff it! प्जू रहा रहा है कायो और ब द स सब्मांई इसलिए जggू I SE जामे है! ओता परें मon इपका? जोटने, जोटने दाता फटी में? क्जूट, मुवड़य हैं कर दूफ कर दोफमें क्जूफ लोज कि वमनो हो कि प summit पीस, पीटिय Restaurant कर plyा कर भी दोत्टा그램 सनि भीकार सिर्षिर वड़ा, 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 वड़ा मेंजी पहाँर, वड़ा, वड़ा, वड हमनन पे सहरत वड़ा, वकार वड़ा, वड़ा, वड़ा ऑज़े दर्मा भया ज़िए तर्मा भया भया कामो है भया मैंने के पूरी खोशीश की लेकिन उसकी इजट नहीं बचा सका कि कौन था वो जगु जगु देखा गुरक सेट जो कहा था सुकर दिखाया न बड़ी हेकडी दिखाता था धर्मा मैंने भी उसके हेकडी का अंजाम दिखा दिया अब धर्मा को मारने की जरूरत नहीं है पारसेट क्योंकि अब तो शर्म से खुद भूखुद मर जाएगा ज हम उसे शर्म से नहीं जान से मारना चाहते हैं बिलकुल ठीक जब तक वह धर्मा का बच्चा मरेगा नहीं हमारा कल्यान होगा नहीं अपना कल्यान तो हो गया समझो पारसेट ये मजाग का वक्त नहीं है जगो मैं धर्मा को अच्छी तरह से जानता हूँ इस से पहले कि वो हम दोनों तरह पहुँचे है उसे हत्म कर दो तुम फिकर न करो सेट कल सुबा का सूरज धर्मा की मौत का संदेशा लेकर आएगा अगर ऐसा नहीं हुआ तो तो कल रात का चान तुम्हारी मौत का संदेशा लेकर उगेगा ऐसा कभी नहीं होगा सेट तुम की तुम की मौत की मरा आएगा तुम फिकर वो बाएगा हुआ तुम इभेख कि अजब ग। कार गद तक पर मागर तर दो ढॉल कंग रुट को पुट फेंगा कार गद गुट पर गद कर दो भल अधा तक पर दिलावर के सामने दिलेरी किसी की नहीं चल सकती धर्मा अब तुम्हारा खेल खत्म हुआ भलाई जीमें है कि तुम अपने आपको कानून के हावाले कर दो हमें मौत के हावाले करने की तुम्हारी तमन्ना अधूरी रह गई हाव बड़े और इसे कानून के हावाले करके सजा मौत दिल्वाने की हमारी तमन्ना पूरी हो गई यह सलसर जूट है और मैं इस जूट को सच साबित करने के लिए विटनेस बॉक्स में खड़े मिस्टर विजय से चंद सवाल करूंगा जो कि मुल्जिम धर्मा के बयान के मता अब एक हालात और मौकाई वर्दात के चश्मदीत कवाह हैं इज़त है हां तो मिस्टर विजय क्या ये सच है कि मिस्कमला जिससे आपकी शादी होने वाली थी उसकी इज़त जगू ने आपकी आँखों के सामने लूटी जगू ने इज़त लूटी मेरी आँखों के सामने हां यह आप से किस ने कहा हुआ है वहरा दिमांग थो नहीं हिल गया अरे तुमने तो आगर मुस्क्री सब कहा था ईज़त हो जो मुझ ने कहा था जो सहाब यह जूठ बोल रहा है जूठ तो आप बोलने धरमा भया अपने आपको सजा से बचाने के लिए है बेहन की इज़ इस फो, फोरी से किया है खिख गुप हाग नोकर सब्सक्राइबीं बर्वे खिख गी है विख में लोकर सब्सक्राइब कर लोच आधर मारे किया है विख आधर भाम σकांटना कोड़ी ti Physik सु शीपना-वाज जाहे दौ्भा आवादर देका बारो प्रेवर गाली दोगो दूड़ो दूड़ो जारो दूड़ो चलो रहो चल्दी इतनी रात हो गए ये लोग अभी तक आये क्यों नहीं लगता है ये लोग आगे आप जूट तो आप बोलने धर्मा भीया अपने आपको सजा से बचाने के लिए बेहन की इज़त लूट जाने का भाना बनाने वाला आप जैसा भाई मने बड़ी बार देख रहा है ये क्यो होगे अफराड आपको आखेल आप जादी की फिए आख ऑज़त qi दूट आख पजए आ जाख आख यह खो गैफ खाइची है फिडिए खाइची है ऑड़ाओगो यह खाइची है जार्प इंत यह खाइब नह प्रुट्टे लुट्टे दुटे है inhibit ya भी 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 स辊 condition ओजा जर जरती लाक्ष्मी, लाक्ष्मी, दरा दे खोलो लाक्ष्मी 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 तर्मा, ये क्या किया तूने यह क्या है तुन्हें? तेरी बहेवाएन के इजद लुट ली मैंने अब टार धालत में और चेक-चेक करके के धर्मा ने मेरी बहेवर पєलत लुट ली है अब पता चलेगा तुन्हें कि कोई भाई अपनी बहेवरण के इजद लुट जाने का जोटा साहा नहीं लेता मैं तरह खून पी जाऊँगा तुने मेरी बहन की इज़त लूटी मैं तुझे जिन्दा नहीं छोटा कमो तुझे जिन्दा है कमो मेरी बहन मत कोहो मुझे बहन किसी बहन की इज़त लूटने वाला किसी बेहन का भाई नहीं हो सकता कमों तो नहीं जानती इसने अदालत में मेरे खलाफ कसा चहर उखला है मैं सब जानती हूँ इन्होंने अदालत में जो भी कहा जो भी किया सिर्थ मेरी इसद बचाने के लिए तुम्हारी उस बेहन की जिन्दगी बचाने के लिए जिसे तुम अपनी जिन्दगी समझते थे क्या और इसद लूट जाने के बाद मैं जीना भी नहीं चाहते थी वो तु विजय ने मुझे जीने का साहारा दिया लूटी हुई इसद को इसद दिया उसे शादी करके अब तुमने इसद लूट ले इनके बेहन की ए भगवान मुझे तो तुम्हे भाई के तुम्हे भी शर्माती है कितनी नीच और जलील इंसान हो तुम हाँ कमो सही है मेरी बेहन मेरी ज़गा कोई और भी होता उससे ये गलती हो जाती मैंने बाप किया है अपने भाई को माफ कर दे कमो माफ कर दे मैं तुम्हे कमी माफ नहीं कर सकती आज से मैं तुम्हारे लिए मर गई हूँ और तुम मेरे लिए मर गई हो मैं तुम्हे नफ्रत करती हूँ तुम भाई नहीं चान वरो पहिशी दुरिंदेओ, दूर हो जाओ मेरे नजरों से, चले जाओ यहां से, चले जाओ, चले जाओ ठीक है, मैं अपने आपको कानून के हवाले करूँगा, शायद तो भी मेरा पस्चाता पुरा ना हो यूर अनर, यह धर्मा नाम का खतरनाक मुझरिम है जिसकी अदालत से पहचान कराना ज़रूरी नहीं है क्योंकि अदालत इससे, और इसकी जलील हरकतों से अच्छी तरह से वाकिव है ये वो खतरनाक मुझरिम है यूर अनर जिसने चंद रोज पहले आप ही की अदालत में लक्षमी के भाई विजे पक काचिलान हमला किया और फिर उसी रोज जेल जाते वक्त पुलिस की हिरासत से फरार होकर ये सीधा विजे के घर जा पहुचो यूर अनर और उसकी मासूम बहन लक्षमी की इज़त लूट ली है नहीं जेसाब नहीं वक्त जूट बोल रहे है और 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 मैं सच बोल रहीं जेसाब इन्होंने मेरी इज़त नहीं लूटी ये निर्दोश है ये निर्दोश है जेसाब ये निर्दोश है लक्षमी तु पागल तो नह जूट और सच का पैसला अदालत करेगी आप बैठ चाहिए लक्षमी के बायान को मदे नज़र रखते हुए अदालत इस नतीजे पर पहुंची है कि धर्मा पर लगाए गया इल्जाम सच नहीं है उसे सिर्फ शक की बुनियाद पर गिर्फतार किया गया था अदालत धर्मा को इस मुकदमे से बाईज़त बरी करती है लेकिन साथ ही जग्व के खून के जर्म में और पुलिस एरासा से फरार होने के जर्म में अदालत धर्मा को उम्रकैद की सजा सुनाती है ऐसा क्यों किया आपने इसलिए कि मेरी मा मुझे हमेशा शिक्षा दिया करती थी कि नारी के बदन को चुने कादिकार उसके पती के सिवा और किसी को नहीं होता आप नहीं मुझे जबर्दसे से चुआ जरूर मगर उसके पीछे खलत फैमी और बदले की भावना थी यही सोचकर मैंने आपको माफ भी कर दिया और स्विकार भी कर लिया चलो लक्षमी चलो कम्मा लक्षमी अजिए जिए जिए ज़रा मेरे साथ हाओ आईए डक्टर साब क्या हो डक्टर साब लक्षमी मा बनने वाली है क्या हो डक्टर नहीं क्या कहा खुद पूछ लो इस से भरी अदालत में मुझे जूटा साबित कर दिया यह क्या कर कि मेरी इज़त नहीं लूटी गए सारी दुनिया में मुझे जलील किया और खुद धर्मा की नजर में देवी बन लिए अरे दुनिया वाले कल पूछेंगे कि तुम्हारी कोक में किसका बच्चा पल रहा है तो क्या जवाब दोगी कोई जवाब है दुनिया तुम्हे घटिया घटिया नाम देकर गाली देगी फिर क्या जवाब दोगी तु तो जीते जी मर गई लक्ष्मी लेकिन साफ में मुझे भी माद आला ये क्या कह रहे हो तुम ठला कोई भाई अपने बहन से इस तरह बाते करता है तुम चुपराओ कमू ये बहन नहीं डायन है डायन है जो अपने साथ साथ मेरी इज़त को भी खा गई मुझे इसकी शगल से भी नफरत है और जब तक ये मेरी नदरों के सामने रहीगी मैं तिल तूटता रहूँगा और पल-पल मरता रहूँगा वहां जा रही हो लक्ष्पा भाई की बातों का भाई इसका भाई मर चुका है और ये तो अदालत महीं मर चुकी थी मेरे लिए जाने दो इसे कमू लेकिन दिजए तुम्हे मेरी कसम कमो जाने दो इसे मैं जीते जी इसकी शगल नहीं देखना चाहता हूँ लिजए ये क्या किया तुम ने उसे रोक लो अगवान के लिए उसे रोक लो पर ना पता ने वह क्या कर बैठीगी खुद कुशे जो उसे कर लेनी चाहिए अगर वो नहीं करेगी तो मुझे करनी पड़ेगी लिजए अगर जाए न से तुम्हारी में किसका बच्चा पल रहा हूं तो क्या जवाब दोगी कोई जवाब है तुम्हे खटिया खटिया या नाम देकर गाली देगी फिर क्या जवाब दोगी तू तो जीते जी मर गए लग्शनी लेकिन साथ में मुझे मी बातारा मुझे मर जाना चाहिए, मुझे जीने का कोई होग नहीं, मुझे मर जाना चाहिए क्या, हाँ, धर्मा में सच कहना हूँ, लक्षमी ले खुद कुशी कर ली है, क्योंकि वो तुम्हारे बच्चे की मा मुनने वाली थी वाके बेटे, तेरी कहनी बड़ी अजूब हो गरते हैं, ना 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 ही रोते नहीं हैं, अरे इसमें तेरा क्या गुना हाँ, जो तु अपनी जिंदकी तबाह करने को चली है देख बेटे, जिंदकी अल्ला से किया वा वो वादा है, जिसे हर हाल में निभाना पड़ता है और फिर उस जनम लेने वाले बच्चे का क्या गुना हाँ लेकिन बाबा, नहीं कुछ नहीं, मैं तुझे इतना बड़ा जर्म करने नहीं दूगा तुने किसी माली को अपने हाथों अपना बाग उजारते देखा है अरे खुदा ने तेरे जिन्दी के बचाने का सुनहरा मौका इस नाचीस बंदे को बक्षा है अब ये जिन्दी के तेरे नहीं बेटे, तेरे पास मेरी अमानत है तुझे जीना है बेटे, आज से तू मेरी बेटी बनके जीएगी अब अब ये तेर अब ये जीएगी अब ये जीएगी अब ये जीएगी झाल झाल लक्षमी रानी रुपतो कमाला तु अब तक जिन्दा है और वहाँ तेरे घर मुहले वाले यहां तक के शहर वाले यह सोच रहे हैं कि तु मर चुकी है उल्लु के बटे कहते थे कि तु धर्मा के बच्चे की मा बनने वाली थी इसलिए तुने आत्माहत्या कर ले ए रानी लेकिन मुझे पूरा यगीन था कि तु नहीं मर सकती क्यूंकि जो और अपनी इज़त लुट जाने के बाद भरी अदालत के अंदर यह कह दे कि उसकी इज़त नहीं लुटी वह कैसे मर सकती ए रानी और अच्छे हुआ ना कि तु मरी नहीं अगर तु मर जाती तु मुझे कहां से मिलती अच्छे यह तो बता तु रहती कहां है क्या मतलब मतलब साफ है पहले तु धर्मा पे मेरवान हुई थी अब थोड़ी सी मेरवानी मुझपर भी कर दे चौकी के पीछे ही मेरा ठीकाना है अंदेर होते हैं मैं पहुंच जाना देख तेरा कुछ नी बिगड़ेगा और मेरा रोज रोज का इधर उदर भटकना बंद हो जाएगा समझ गहीं ना दिलावर और जग चुप रहते हैं तो समझ लो कि उसकी हाँ होती है लगता है आज की रात तेरे किस्मत में उजाला हो जाएगा इसका पता तो मैं निकाली लूगा हाई हाई हाँ मैं बहुत दिर तक तेरा इंतजार किया तो नहीं आए ना इसलिए मैं खुद ही चला आया क्यों अच्छा किया ना अब कर्म कोई है तो नहीं ना मुझे मेरे जिन्दगी जीने का मजाई क्या है जिन्दगी तो रस भरी होने चाहिए रस भरी आज मैं तुझे जिन्दगी का ऐसा रच चुकाऊंगा जिसे तुम अपने सारी जिन्दगी ने भूर पाऊंगी आजया है अनीश कमीरे कौन है तू शरीफों के घर में घुषने के तेरी हिम्मत कैसे होई कि मैं तुझे अपनी जुरत दिखाऊंगा पुठे दिलावर से दिलेरी अधा अधान अरे कोई दॉलो मेरी बच्ची को बचा रहे और यह क्या हो जाज़ा अधाइं छुदा के बास्से मेरी बच्ची को बचा लो उस्दलील दरिंदा मेरी लक्शमी को बेस्द कर रहा है में इस्जत उसे किया जाता बुड़े जिसकी को हिस्थ हो इंस्पेक्टर सब आप हाँ मैं इंस्पेक्टर दिलावर शाहिद आप लोगों को मालूम नहीं शरीफों का मन्ले में रहकर इस्जत बेचने का धंदा करती है ये अगर मेरी मा पर हाथ उठाया तो मैं तुझे जिन्दा नहीं छोड़ूगा हराम के पिल्ले वा तेरी जबान तो तेरी मा से भी जादा चलती है दिलावर से दिले जरा अपनी मा से तक पूछ ले कुटे कि तेरा बाप कौन है किस पाप के औराद है तू पूछ पूछ सती सावित्री से देख कितने पाप है पूछ इसे और एक कुस्तो खुदा का खौफ को इंस्पेक्टर मेरी बेटी पर इतना कहिमत धा ये पाक है पाक होगी तेरी नजर में बुटे लेकिन कानून की नजर में एक वैशिया है तुम दोनों का अंदर कर दूंगा समझाए तुम तो जानते हो कि मेरी बेटी तुमको भाई तुमको तो मुझ पर यक्किन है लाँ रहने तो बाबो रहने तो इस दो रंगी दुनिया में किस किस से मेरे लिए लड़ते रहोगे मैं खुद मंगल को लेकर याँ से चली जाओगी बैटी मंगल मंगल कहा है बाबा मंगल कहा चला गया मंगल कि जराँ अपनी मासे तँ पूछ ले गुट्रें कि जड़ा बाप कॉन है किस पाप प्लाड से तू जब कुछ झेंश अवितरी बहảiची किन बाप है से कि तपाप हिसे मेरा कोई बाप नहीं हैёт कौई नहीं पापका कौई नाम नहीं है उस पथर से कौन तकराएगा सहथ थारी बात इतनी महगी पढ़ जाएगी कि जेब और गल्ला दोनों खाली हो जाएगा या तो फिर 32 से हाथ में आ जाएगी लेकिन इस तरह दुकान बंद करने का मतलब? मतलब तो हम कताई कुछ न जाने है बस जाने है तो इतना जाने है कि यहाँ पर हपते में दो बार दुकान बंद करने का ओडर है इतवार के दिन सरकार बंद करावे है और मंगलवार की दिन अगर हपता न दे तो मंगल बंद करावे है यही तो हम तुम्हें कब से समझा रहे हैं लाला अब मंगल से ड़नने की कोई जरुवत नहीं है। दुकान खुली रखो, आज से पुलिस तुम्हारे साथ में है। अरे तुमने हमारी दुकान को सटर उपर कर दियो? मंगल हमारी जिंदगी को सटर राउन कर देवेगो? अरे तुम क्यों हाथ धोका मारी जान और दुकान के पीछे पड़े हो अरे पुलिस खुद मंगल का नाम सुनकर अपना सटर डाम कर ले वे हैं फिर तुम क्यों देखो लाला बाकी भी दुकाने सब खुल चुकी है और हर दुकान पर एक-एक सीबीय ऑफिसर की डूटी लग आज से इस बाजार में मंगल तो क्या मंगल का साया भी नजर नहीं आएगा कि अ कि देखा साया तो दिखाई दिया है अब मारो सायो मारो साय छोड़ कर चले जावेगो तो अंसो भजन गाउं के मारो प्राण बच जावे आज मंगल का हफ्ता दिये बगार ही दुकान बंद करके जड़ा रहे हो क्या बात कर रहे हो मंगल ठाइब को अब तो ना देकर मारे को परलोग थोड़े ही जानों है यह लोग भक्त जणों के संकर दूर करो नहीं मंगल आज से तुम्हें कोई हफता नहीं देगा कि अरेस्टेंड हमारे होते हुए डी सीपी दिलावर सिंग के होते हुए इस इलाके कें तो गुंडा कर दी पनपरी और हमें खबर तक नहीं हम चाहें तो हफते से मंगल का दिन ही निकाल दें सीथा सोम से बुद्धा है मंगल का नाम उनिशाने दुनिया से मिटा दें लेकिन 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 कुछ नहीं नाम तो बहुत सुना है सिर्फ देखना बाकी है कि कौन है ये मंगल जिसकी दिलेरी तुमारे जबान से टपक रही है एक बार उससे देखनू उसे ऐसे अंदर करूना कि उसकी कहा है वो पूंच लेगिवा से तो पूछ ले से तरह बाप कौन है तरह कौन है कि पाप की ओलाद है तू पूछ से इतने बाप है तेरे पूछ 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 कियो आ गया ना पसीना दिलावर के सामने दिलेरी दिखाने वाले हर इंसान को पसीना ही आता है कर दिलावर के सामने अंधर कर दूँगा अब जो कुछ करूँगा बाहर ही करूँगा जो हाथ आज तुने मुझ पर उठाए है वो भी मेरे पुली स्टेशन में चाहू तो इन हाथों को तोड़ कर तेरी गर्दन से लटका सकता हूँ मगर नहीं लटकाऊंगा मैं तुझे तेरे हिलाके में और उन तूर्ती हडियों की आवाज सुनाओंगा उन कमजोर काय लोगों को जिनकी खोकली हडियों को तोड़ कर तुवहां का शेर बना हुआ है मार्केट वालो देख लो तुम्हारे इलाके के इस दादा की दिलेरी को तुम लोगें के सामने इस लिए निकाली ताकि तुम लोगों के दिल में जो इसका खौब बैटा है वो हमेशा हमेशा के लिए निकल जाए आज के बाद ना तो कोई से हफ्ता देगा और ना ही कोई सकी धंकी से डरेगा अफसर कानून का सहारा लेकर मेरे इलाके में मेरे आदमियों के सामने तुने मजे बहस्त किया है अब मैं कोई सहारा लिए बगहर इसी इलाके में अपने अदमियों के सामने तुम्हें कुत्ते की महत मारूँगा कुत्ते वो दिन आने से पहले ये दिलावर तेरी हडियों को जेल की सलाखों के पीछे ही सडवा देगा ये तेरा आखरी खेल है दिलावर के सामने किसी की दिलेरी ना तो आज तक चली है और ना ही चलेगी अब तो अपनी हर चीज का सोर लगा ले अफसर तुम बचे का नहीं दे बचे का तो इसे भुका रखा जाए जब तक मेरा इशारा ना हो तो इससे कुछ ना दिया जाए हाँ थोड़ी थोड़ी इसकी चमणी उधरी जाए बस दिलावर के सामने दिलेरी दिखाता है तुस्ते जिम्दकी की भीग ना मुवाए तुमेरे ना में दिलावर ना ही साथ इसके जमानत के लिए कोई आया है अंदर कर दूआ को ले वो मेरा मैक महने साथ मैं मंगल की जमानत के लिए आया हूँ और ये है मेरे वकिल साथ देविलाल जी ये रहे हैं जमानत एकागजाद ऐसे खतरनाक और नामी गुंडे की जमानत करवाने का मतलब समझते हैं आप ऐसे गुंडे की जमानत करवाने का साथ मतलब ये है कि जरीली और नशीली गैस को समाज में पहला देना जिससे समाज का नुक्सान ही नुक्सान है पाइदा कुछ में ये सवाल अगर आप जमानत मन तो दूस्त है लेकिन तुम्हारा दीमाग खाला ये सर्ट छोड़ दो मंगल को मेरी जमानत किसने थी जिससे कानून दुश्मनी करे उससे हम दोस ही कर लेते हैं पारिक सेट का नाम तो सुना होगा तुमने कौन पारिक सेट? अरे पारिक सेट जिने सारा बंबई जानता है अरे भई वो डायमन मर्चंट तुम्हारी जमानत के लिए मुझे पारिक सेट नहीं भेजाया पुचाते हैं तुम उनके साथ काम करो जब तक मंगल अपने काम तुरे नहीं कर लेता दूसरे काम में हाथ नहीं डालता अरे सुरो मंगल ठीक है जब तुम्हारा काम ने पड़ जाए तब चले आना ये रहा पारिक सेट का कार्ड वो तुम्हारा अंजारकत रहेंगे ठीक है काहे रतिया जगाए वादा तो आया तोगा विसकी फ्यादा होगे तर भी अनुआ खाई चूना लगाई के शट अप अकल शाम को आड़ा नहीं मेलूं प्रेश रहना बिल्कुल ना दोगा बाइ जगाए के रिदिया परशाए के कोई के लुटने नहीं परदा परदा तुझ से कहा था ना इसी चाराहे में इन ही लोगों के बेच मैं तुझे कुट्टे की मौत मारूंगा तु क्या मारेगा मुझे कुट्टे की मौत आज मंगर लगाई देगा टी आइसबी को चूना है अ आ आ आ हुआ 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 आज मारू सपनु कैसे उलतो होगयो हुआ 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 आज शानुदार को कि होयो, दारू नहीं पियो का खानू नहीं खायो आज अज हुआ आज वारू नहीं खायो कर दो एक सम्हले कितने दुछू अ धě अ वो चार प्राइब तेय रहाक्पू झार प्राइब तुछू तर भी थाएब ऩड़े, तर रहा प्रेक्राइब एli हुआ हो धर रहा हुआ हो कित प्रॉड़S ते बाद thi टुछू झाल, झाल, झाल! तेरा क्या कहना तेरा क्या कहना आज सारी रेना रेना तंग मेरे साथे मेरे तेरा क्या क्या कहना में प्टिस्स्टाहिई, एग टिढख एग dönा, हग टुरि कारी किरी मैं ers欲ंभ, सुटीर की ख़ती Light क्षosaur एग जुरर क्वेण ठ् insider क precisamente कर दो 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 कर मुठो करना ले आना चंप तुरा रखन यहाँ आत करें दीने ले ले तेरा क्या कहना तेरा क्या कहना करें आत करें दीने ले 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 खुरा रखना करिंख में पetically जशें से निड़ा से तेन घमान! हाज़ ञिरी ती पुंट हैं? हाराय में और में जाताई निया टाया! आ वाराय présent जाराय फफॉ डाराय हाक तव पूलरा स आ गारय वाराय में औरसा चरू चाराय तूलरा ग्या तूलरां लाराय जही हां? हम नगर मेरे हम दम हम पुर से उड़ जाएंगे हम बनके पंजारे मेरा आती मेना उत तेरा क्या कहना को व सता हुआएंगे वेलकम हैंसम वेलकम केके ने जो तुम्हारी तारीब सुनी थी। बिलकुल सही निकले। डांसर और सिंगर बनकर माल की हेरा फेरी करना कोई तुम से सीखे आपकी तारीफ? ओ, यह रिश्मा है, मेरी बिसनेस पार्टनर, मेरी लाइफ पार्टनर, वगरा वगरा मेरा ख्याल है मैं इधर उदर की बाते छोड़कर काम की बाते करनी चाहिए इसमें पूरा दस किलो ब्रॉंच शगर है नहीं, नहीं, हमारे यहाँ पहले रूपाओं का बैग खुलता है शो यह, यह क्या पागल बने? यह पागल पर नई बल की हकीकत है मिस्टर केके, तुमारा खेल खत्म हो चुका है यह अने रेस्ट, हैंस अप, हैंस अप तुम तो, महाँ नाई हम सिंगर है और नाई डांसर तुमारे यह आने वाले दोनों सिंगर और डांसर इस वक्त हवाला आपकी हवा खा रहे हैं मैं सिवियाए ओफिसर विकरांथ हूँ और मैं हो इंस्पेक्टर किरन गुपता रुख जाओ अधना बेकार है तुम सब लोग चारो तरफ से घर चुकिया हो केके, समझदारी इसी में है कि तुम अपने आपको कानून के हवाले कर दो तुमने और केरने मिलकर ब्राउन शुगर के सरदार केके को पकर के कानून के माथे पर समता का सेरा बाग दिया है तुम्हारी कामयावी पर खुश होकर अमारे डिपार्टमेंट ने तुम्हें डी सी पी दियावर के खून का केस सौंपने का फैसला कर दिया है और मुझे पुरा यकीन है कि तुम गवाओं के साथ सबूत पैदा करके आजाद घूम रहे खूनी मंगल को उसके गुलाहों की सजा जरूर्द लवाओगे और यह रहे उसकी फाइल थैंक यू सर थैंक यू वरी मच सर वे अपनी जान की बाजी लगाकर आपके यकीन पर उतरने की पूरी कोशिश करूगा विच्व अब बेस्ट और यू तो थैंक यू सर आपके आशिर्वात से आज आपके बेटे को हर कदम पर कामयाभी मिल रही है विग्रान आ गया थू मिल गई फुरसत तुझे मा से मिलने की मेरी प्यारी प्यारी अच्छी मा तु तो जानती है कि जब तक तेरा बेटा अपना फर्स पुराने ही कर लेता तब तक वो प्रस प्रस बढ़ा है आपनी बढ़ाई करने वाला चार साल से एक अपरादी को हदकड़ी ने पहना सका और डिंगे मारता है बड़ी-बड़ी कौन है वो अपरादी मा क्या है उसका अपराद अपरादी है पुलीस इंस्पेक्टर मिस किरन गुपता और उसका अपराद ये है कि वो मेरी बहु बनने में उतनी ही देर कर रही है जितनी मुझे जल्दी है मैं अब समझता हूं मा मगर इस मामले में तु मुझे कुछ दिनों की महलत और दे दे सिर्फ कुछ दिनों की आज ही मुझे मंगल नाम के एक नामी और खुखार कुंडे का केस मिला है मैं वादा करता हूं मा जिस दिन उस कुंडे को सजा दिला दूँगा उसी दिन तेरी होने वाली बहु को शादी की हदकरिया पहना कर तेरे सामने लिया हूंगा बस मा अब तुम मुझे आशिरवाद दे दे कि मैं इस काम में चल्दी से चल्दी कामियाब हो जाओ मा का आशिरवाद पेटी के साथ हमेशा रहता है विटा भगवान तुझे कामियाबी दे सफल करे जूट तो हम कतई न बोले हैं हाँ दिलावर साब का खुन हुआ मंगल के रात को नो बजे लेकिन मंगल के दिन मारी बोलती और दुकान दोनों बन रही है जी मेरी समझ में नहीं आता तुम सब लोग इतना डरते क्यों हो आखिर किसका डहर है तुम्हें तुम क्या करते हो जी हमार पान की दुकनिया है चूनना लगाई के जिस वक्त डिसीबी दिलावर का खुन हुआ उस वक्त तुम कहा थे उस राप तो हम हस्पदाल में बढ़ती थे तुम क्या जानते हो इस खून के बारे में कुछ नहीं जानता सब सच सच बताओ सच बढ़ता है चुड़ बोलता है इस से क्या पूछता है छुगरे मैं बताता हूँ मेरा नाम मंगल है और दिलावर का खुन मैंने किया इस इस इलापे में मेरे खिलाफ तुम्हें गवाही नहीं मिलेगी अगर अपनी जिन्दगी चाहता है तो अगले मंगल तक अपना तबादला करवा ले है किसी के डर या धंकी से अपना तबादला करवाने वाला ओफिसर कोई और होगा मंगल मैं जिस सिलाके में जोग काम करने जाता हूं उसे पूरा करके ही दम लेता हूं आते मंगल तक अगर तुझे हद्कर या नहीं पैनाई तो मेरा नाम भी विक्रांत नहीं लगता है तुझे जिन्दगी से प्यार नहीं है अफसर ठीक है अगले मंगल आ जाना इसी चुड़ाये पर अगर तुरा दम नहीं निकाला तो मेरा नाम मंगल नहीं खाई के पान बना रस्वाला खुल जाई बंद हमें मंगल का मिलेगा कार तुम मंगल का पटा पूचत हो अरे उकवान पता बता दियो तो इन दुनिया में तोहार पता नहीं मिलेगा prefiz मंगल का पता पूछता ससुरा भाई साथ मंगल का पता मिल सकता है हमें नहीं मालूम मंगल का मिलेगा मंगल का पता पूछ रहे हो इस इलाके में मंगल का पता तुम्हें कोई नहीं बताएगा सब डरते हैं उससे मैं बताता हूं तुम्हें मंगल का पता सीधे जॉन केटडे पर चले जाओ वहाँ दारू पीता हुआ मिलेगा तुम्हें चेर्स गुरू जब से तुमने दिलावर का खून किया है अपनी तो चांदी हो गई है क्या लोग आप उनसे यू घबराते हैं जैसे हमारे अंदर हमारी आत्मा नहीं तुम्हारी खूखा रात्मा गुज गई हो मसका मार रहा है मसका नहीं मसका नहीं पक्किया की बाद सोले आने सच है मंगल अपनी तो वाके ही चांदी हो गई है मंगल और अ यह लो मंगल मंगल फॉरन आकर हमसे मिलो हमसे मिलने में तुम्हारी भलाई है, वरना बात पच्टा होगे, पता काट के पीछे लिखा है, चिनाई कौन साला, चिनाई एंड कंपने पंदरा मिनिट तक मेरे अंचार करना, हम नहीं हूं तो समझ गए आओ मंगल आओ, हमें उमीद ही तुम जरूर आओगे चिनाई, काम की बात करो काम की बात यह है मंगल, कि आज से तुम हमारे लिए काम करोगे क्योंके चिनाई को खुखाग शेर पालने का शौक है मंगल सिर्फ हकुमात करना जानता है, किसकी गुलामी नहीं इस बात का फैसला इन तस्वीरों पर छोड़ देते हैं देख लो यह तस्वीरे मेरे ही आदमें ने खेशी हैं मंगल जो तुम्हें बाकी की जिंदगी जेल की चक्की पिसवा सकती है मुच्स अलएक में की खचिक चकता चाले है हा? जेग उखता की? जेगा! यह किसे मंगल, यह भी तेरी तरह हुकूमत करना चाहता था, इसे भी गुलामी पसंद नहीं थी, इसमे भी तेरी तरह मेरे घर में आके मुझ पे हाथ उठाने की गलती जी थी, और अंजाम देख क्या हुआ? तब से अब तक यह मेरी गुलामी किये जा रहा है, और आज एक और गुलाम का इसाफा होगा कोई भी अपनी जगा रही लेगा नहीं, वरना भून के रख दूगा, आप उनका नम पक्या है, क्या? खत दो दोनों को व अभी आर भी कहिंग me अ बहुछ चलों के नहीं? झाक के शूपिग भी अमेन अगजा गजाए और शूव में अबम जब कि छोड़ दे इसे तुने धोके से बार करके ये थाबिद कर दिया कि तेरी रगों में किसी कुट्य का खुन है माय तुझे मौका देता हूँ भाग सकते तो भाग बार कर अम्सादे भाग तुम्हारे कहने के मुताबिक मैंने पूरी इमक्वरी कर ली है यह देखो यह है परवीन भाई पारी है कहने के तो डैमिन मर्चंट है लेकिन धंदा करते हैं ब्राउन शुगर पूरे गुजरात में सप्लाई करने का यह है उनका खास आदमी मैक जो परवीन भाई का पूरा दो नमबर का धंदा समालता है यह चिनाये हैं यह भी दो नमबरी था लेकिन दो दिन पहले इसका और इसके सारे साथियों का खून हो गया चिनाये के साथियों की लाशों में पॉलिस को दो लाशे उन आदमियों की बरामत हुई, जो मंगल के साथ ही थे किरन, बस यही दो लाशे है, मुझे मंगल को हद कड़ी पैनाने के लिए कफी है welcome, मंगल welcome welcome Kushamudit मुझे पारेक केते है हाथ मिलाने से पहले अच्छी तरह सोच लो पारिक हाथ मिलाकर जो लोग हाथ खेजने की कुशिश करते हैं मंगल उनके हाथ काट कर फेंक देता है वाँ मंगल वाँ क्या बात कही है लेकिन पारिक भी डैमन मर्शंट है हीरों का भी पारिक वो एक ही नजर में पैचान लेता है कि हीरे की कीमत क्या है अब तो यकीन हो गया ना मंगल कि पारिक को नायाब हीरे ही पसंद है रिश्मा डालेंग इदर हाओ हम तुम्हे अपने नए साथी से मिलवाते है नए साथी तुम्हे मुबारक हो मुझे साथी बदलने की आदत नहीं Oh, don't be silly, रिश्मा तुमारी मदा करने की आदत नहीं जा üzव आव, पंगल, ये रिश्मा है और रिश्मा ये है पंगल हलो बाहिर से जितनी मुलाय हो आंदर से इतनी सक्षिए लगते हो अंदर की सकती देखने की कोशिश भी मत करना पर ना ओ फो रेश्मा कभी तो अपना मूड़ अचा रखा करो मंगल तुम इसकी बात हसीनों की हर बात हसीन होती है और मंगल हसीनों की बात का बुरा नहीं मानता अरे वा मंगल तुम तो पारिक से भी जादा रंगीन मिजाज निकले तो फिर मंगल ये समझ लिया जाए कि तुम पारिक से के साथ काम करने के लिए तयार हो मंगल नहीं पारिक मंगल के साथ काम करना चाहता है तो फिर हो जाए इस बात पर जशने हंगा मा क्यों रिश्मा चुर्ज चुर्स चुर्स गुड़ लग मंगल गुड़ लग आज का ये पहला जाम तुमारी और हमारी दोस्ती के नाम देखा मंगल तुमारे साथ काम करके पारे से कितने खुश हैं आज से पहले मैंने कभी इनको इतना कुछ देखा ही नहीं मेरा खयाल है मैक तुम्हें हीरो का विवपार छोड़कर मक्षन का धंदा शुरू कर देना चाहिए मतलब मतलब मैं समझता हूँ पारेक सेष लगता है तुम बहुत समझदार हो ओ कमान रिष्मा डाले आज के दिन ऐसी जली कटी बातें मत करो एक्स्क्यूज मी तुम जर सी हैसीन कमसिन लड़की इन दिरिंदों के दुन्यों में कैसे फस गी तुम जैसा कोई हमदर्दी जताने वाला अपनी बातों में भसाकर मुझे यहां ले आया अब मुझसे यह मत पूछना कि क्या मैं इस दलदल से निकलना चाहती हूँ क्योंकि इस ग्रुप में आने वाले हर नए मर्द ने मुझसे यही सवाल किया है यहां की आशकी सिर्फ एक रात की होती है और मुझे एक रात का मेहमान बने का कोई शौक नहीं बिल्कुल ठीक कह रही हो तुम मैं एक बात कहना चाहता हूँ मैं तुम से कुछ नहीं सुनना चाहती यह बाती मैं बर्सों से सुनती आ रही हूँ और अब मुझे इन बातों में कोई दिल्चस्पी नहीं है क्या हुआ रिश्मडा लिग बड़े तेज दिमाग की लोकी है भाई खर छोलो आप उसकी अब कुछ दंदे की बात की जाए बहुत दिनों के बाद माजी से मिल रहे हूँ लगता आज डाट खाने को जरूर मिलेगी अब उससे डाटने जैसे उमर भी तो नहीं रेभै साब अब उससे समझाना मेरी बस की बात नहीं अरे बहन जो नहीं समझते हैं न उन्हें जबरदस्ती समझाना पड़ता है किरन बेटी मेरी है लेकिन है बहुत सिद्धी ऐसा करते हैं उन दोनों की शादी की तारीक पक्की कर देते हैं और पैना देते हैं दोनों के हाथों में शादी की हत कड़ी झाद प्ली में की जसते हैं की बात पैना थी बात दोनों की तृनिक में शुच्स法ून मैं हो गया तेरा तू हो गई मेरी आई मिलन की घरी आ पहना दे मुझे पहना दे तू बाहत की तेरे हट करी आ पहना दे मुझे पहना दे तू बाहत की तेरे हट करी आ पहना दे मुझे पहना दे तू बाहत की तेरे हट करी पहना दे मुझे, पहना दे तू, पाहों की तेरहत कड़ी पहना दे मुझे, पहना दे तू, पहना दे तू, पाहों की तेरहत कड़ी पहना दे मुझे, पहना दे तू, पाहों की तेरहत करी पहना दे मुझे, पाहों की तू, पाहे है! झाल झाल कितने बरस ये दिल का सा सरसा सबन के बादर ये प्यार बरसा सावन की लाई जड़ी आ पहना दे मुझे पहना दे तू वहां की तेरे हट जड़ी पहना दे मुझे पहना दे तू वहां की तेरे हट तरे अब ये कियामत कैसे रुकेगी तिल की लगी अब कैसे बुझेगी तिल की लगी अब कैसे बुझेगी ये आप तू जड़ी आ सहना दे मुझे पहना दे मुझे पहना की तेरे हट तरे महों तुर्ण तू हो गए मेरी Пाह मिलन की गड़ी आ पहना दे मुझे पहना दे को तूसां की तेरहत तरे इसहा सहना दे मुझे पहना दे को तूसां के तेरहत तरे क्या बात है बेटे, यह हदकड़ी किसे बना रहा है, माँ वो बात ही है कि यह हदकड़ी बिलकुल लेटेस मॉडल की है, बहुत ही मजबूत है, सरकार ने अभी भी बनाई है, इसका नमूना मैं किरन को दिखा रहा था, किरन बोलो न माँ को यह, हाँ माजी, बेटे हमने भी नई हदकड़ी ढून निकाली है, तुम दोनों को पहनाने के लिए, नई हदकड़ी पापा, हाँ बेटी, जो दूसरों को हदकड़ी पहनाते हैं, उनको भी कभी न कभी दूसरों के हाथों हदकड़ी पहन नहीं पड़ती है, अंकल मैं कुछ समझा नहीं, वो बाद में अहाँ आजाना, अरे अंकल हम दोनों आपका कहना चैसे टाल सकते हैं, हम कल वहाँ जरूर आएंगे कम हो, यहाँ नहीं दर्मा, राकी बन्हाने मत चाने, कम मने तुम्हे देख लिया, तो उसकी नफ्रत की शोली तुम्हे जदा देंगे सुल्गा जरी तुम्हे तुम्हें तुम्हे बन्हाँ जड़े क्ष्वब यहाँ कर रच्ट एक प्रचुछ नहीं दो यहुच कर दो हें लेड़ बगार करना को और झारकां। दर्मा, क्या बात है, राखी नहीं बनवाओगे? नहीं जिलर सहाब, धर्मा की ये पापी हाथ, राखी की पोवित्तर धागूं का बोज, नहीं उठा सकेंगे. धर्मा, अगर इसी तरह सोचते रहोगे, तो जिल से महा निकल कर जियोगे कैसे? भूल जाओ वो सारी बाते, अब थोड़े ही दिनों में तुम रिहा हो जाओगे, और उसके बाद, तुम्हें दुनियादारी में ही जीना. इतना याद रखना मंगल, कि जिस पार्टी से तुम सौदे की बात करने जा रहे हो, वो बहुत बड़ी पार्टी है. वैसे तुम एक भी तुम्हारे साथ होगा, लेकिन सौदा करोगे तुम, अगर ये सौदा हो गया, तो हम सब के साम माला, क्या बात है, आज पहली बारे सफेद पोशाक वाले के घर ये खाकी वर्दी वाले, आपके पवितर चेरों हमारी चौखट पर, वैसे मैं आपका नाम नहीं जानता, मिस्टर, मंगल अच्छी तरह से जानता है पारेक सेथ, क्यों मंगल, याद है रहा, मैंने तुस्से काया था, कि अगले मंगल तक अगर मैंने तेरे हाथों में हथकडिया नहीं लगा दी, तो वितरांत नाम नहीं मेरा, चिनाय के खून के जर्म में, तेरे नाम का वारंट लाया हूं मंगल को हथकड़ी पहनाने के लिए तेरे हाथों में कितना दम है, मैं अभी देख लेता हूं, नहीं मंगल, नहीं, समझदार लोग कभी खाकी वर्दी वालों पर हाथ नहीं उठाते, अगर इन से टकराना है तो शेतरंच की चाल चलना सीखो, मैं कोई चाल वाल नहीं जान अगर के साथ जीप में बैच जाओ, और आज पारिक को भी आजमा लो, अगर हमने तुम्हे पुलिस्टेशन की सीड़ियां भी चड़ने दी, तो हमारा नाम पारिक सेट नहीं समझे, इंस्पेक्टर रंजीत, मंगल को अंदर ले जाओ, विकरांथ साथ, आप मंगल को अंदर नहीं ले जा सकते, मैं उनकी जमानत के लिए आया हूँ, मंगल की जमानत किसी भी हालत में मुम्किन नहीं है वकिल साथ, इसका फैसला आपके हाथ में नहीं है इंस्पेक्टर विक इसका फैसला यह है जो जजज साहब ने किया है वगिल साप यह है मंगल की जमानत के पेपर जो मैं जजज साहब के घर से लाया हूँ इंस्पेक्टर रंजीत यह सर मंगल को छोड़ दो देगा मंगल एक बार हम जिससे दोस्ती का हाथ मिला लेते हैं उसे कभी पुलिस्टिशन की सीड़ियां शड़े नहीं देते हैं हाओ क्यों आफ सर मेरे चैलेंज के जवाब देने आया है या कानून के कुझ्या हथकंडा लिक रहा है कानून के हथकंडो से तो तुम बच गया मंगल लेकिन आज मुझ से नहीं बच पाओगे हो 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 हाँ वंगल अपने चैलेंज का फैसलाब जमेन पर पड़ी वोर रिवॉल्वर करेगी गोली वही चलाएगा जो पहले रिवॉल्वर उठाएगा तो मौत का सामान साथ लेकर आये हो झालेंज करण से भीड़ी वाहे जड़ करे लेकर दो बचलाएगे लेकर तो मौत का सामान साथ लेकर पाओगे सब्सक्राइब टुटएब कर दो, फो पजाराबाले के वारा-पी एमूर्णादी हो, आप इसक्ता के वाराले कर दो, पारादी हो, इसक्ता के टुटएब पर्णाजादी हो! जिका कहते हैं, वन्टू का फोर, फोर्टू का वन, चुना लेगाईगे अफसर, प्रेवर बर सामने पड़ा है उठा दे उठागे उठागे जुट, इक भी जिएक अपने बापको जो पस्तार उठागे गावईको आफु सर, मंगल को मारने के लिए दूसरा चनम देना पड़ेगा तुझे तेरी मा की खर्सम, अगर तुने इस पर गोली चरही तो, पेख दिये पिस्तोल, मैं केट यू, फेख दिये पिस्तोल क्या सोच रहा है बेटे, जै कुछ ले, जा, अपनी घर जा, तेरी मा राह देख रही होगी क्या, हमारी लक्ष्मी जिन्दा है, मैंने अपती आखों से बुगा को देखा है, अगर तु भी देखना चाती है, तो चल मेरे साथ, चल कमला, तो, हाँ, मैं लक्ष्मी, यह सब क्या हो गया कमला, यह मैं क्या देख रही हूँ, वक्त ने हमसे तेरी भाईया को चीन लिया, लक्ष्मी, चीन लिया, कमला, अरे यह क्या, यह भी कोई तरीका है मिलने का, मा और बुआ जी, इतने बरसों के बाद का मिलन, आसों में डूपकर नहीं, खुशों में जुमकर होना चाहिए, कभी-कभी, जरूरत से ज्यादा जीते रहो बेता, जीते रहो, इसका मतलब अपना ही खुन, अपने ही खुन का पैसा बन गया था, है भगवान, आज अगर मैं वक्त पर न पहुंशती, तो कितना बड़ा अनर्थ हो जाता, अरे आप जैसी बुआ के होते वानर्थ कैसे हो सकता है, हाँ, मगर हम दोनों पर जुन जरूर हो रहा है, क्योंकि आप हमें बैठने के लिए तो कैती रहे, और शायद लगता है, बातों बातों में, मैं तो तुम लगों को बैठाना ही भूल गई, आओ कमो, आओ बेटा, आज मैं तुम्हें अपनी ट्यूटी हुई तक्दिर की उलजी हुई कहानी सुनात भगवान भलाकरी करीम नियाका, जिन्होंने तुम्हें बचा लिया, कितनी दुख भरी कहनी है तुम्हारी, कितनी दुख उठाये तुम्हें लक्षमी, और हमें खबर तक नहीं की, क्या करती, भाया के माते पर कलंग बनकर, उनके पास रहने की हिम्मत नहीं थी मुझ में, और भाया भी नहीं रहे, मेरा कम खा गया होगा उन्हें, मैं जानती हूँ, अफो बुआ, जब से आप दोने एक साथ बैठी है न, रोने धोने के सिवक कोई दूसरी बात ही नहीं की, ऐसा लगता है कोई ट्रेजडी फिल्म देख रहा हूं मैं, सुना, ठीकी तो कहता है, औ अच्छा, हाँ, सिर्फ इतना ही नहीं, बलके उनके ही नक्षी कदम पर चल रहा है, सलाम गुद मॉर्निंग गरसेच, गुद मॉर्निंग क्या सोच रहा है, गोरकसेच? मैं यह सोच रहा हूँ, कि हमारे धंदे में कभी-कभी नए लोग भी कितने पुराने लगते हैं क्यों छोटे? हाँ बड़े, मैं भी वही सोच रहा हूँ, जो आप सोच रहे हैं तुम्हारी तारीफ? पारसेच, यह मंगल है, और मंगल यह है push गोरकसेच, और यह इन चोटे भाई, पारस हम अपको पहले बतादे मंगल सायब, के हम थोक यह व्यापारी हैं चोटा धंदा न तो हम करते हैं और न किसी चोटे व्यापारी में दिलचस्पी रखते हैं हमारे यहां पचास किलो ब्राउन शुगर हर हफदे तयार होती है हाँ अगर तुम इसे खरीदने की तापत रखते हो तो नाम क्या है आपको है पारस पारस सेट अगर पचास तेन भी स्प्लाई कर सको तो भी सौदा करके ही जाओंगा यह तुमने चाटिया मंगल है आई इसे बात किलो की करने और टनों की बात करने लगे सौदा करने मैं हो मैक और जो मुझे ठीक लगता है वही करता है अगर तुम्हारी पसंद नापसंद का सवाल नहीं है सवाल है बिजनस का और तुम इस बिजनस में बिलकु ने हो तुम्हें मालूम है पारस सेट मैक अगर तुम्हें इतराज ना हो तो कुछ बाते में मंगल से अकेले में करना चाहता हूँ अकेले में? मुझे क्या अतराज हो सकता है? क्या तुम्हें पाराज हो तुम्हें हो तुम्हें पाराज से लगए क्या खास बात करें देखते जाये मंगल सहाव मेरी आख़्ों के सामने तुमने हमारे आदी मैक की जान दे दी अगर हम चाहते तो मैक के साथ तुम्हें भी भेज सकते हैं लेकिन हम दोस्ती में जान देते हैं लेते नहीं मैक की जान लेने के लिए पारिक में हमसे का था टेलेफोन पर के लेकिते पारिक में हम एकी जाना में हमरा थे नहीं में हमारे के लेक म्या चaltet थाल मसे तुम के लेकिते हैं बंगई देल दियं दिल लगें दिल लगें दिल लगें इक राश कें आज करते हैं आशक आशक इक रात की बंगई देल दिल लगें दिल लगें दिल लगें दिल लगें इक राश के आज तर करते हैं आशिक, आशिक निक रात की अब किसी का नाम लेकर कौन मरता है यहां अब किसी का नाम लेकर कौन मरता है यहां उम्र करता कर स्थाना कौन करता है यहां हो गई है दोस्त की, दोस्ति कित रात की आज तर करते हैं आशिक, आशिक निक रात की आज करते हैं आशिक, आशिक निक रात की हो गई है आशिक, आशिक रात की अपनी सर पे सैखरो ये जाम लेने देखे लो अपनी सर पे सैखरो ये जाम लेने देखे लो दिन अगर देखे तो फिर जान देखे लो लोग अब देखे लही जी नींद फी इत्राश की आज तर करते हैं आशिक आशिक निकरात की आज तर करते हैं आशिक निकरात की आज तर करते हैं आशिक निकरात की में नहीं में को मरवाया है हमारे जंदे में जब कोई जहर उगलने लगे दोसका फन कुछले बगार हम पानी तक नहीं पीते हैं में जहर उगलने लगा था वो रास्ते में हमारा मा लूटने की साज़िश कर रहा था साज़िश कौन कर रहा था ये तो मैं नहीं जानता लेकर मैं को मारने की साज़िश तुमने इसलिए की है कि मैं तुम्हें मिल गया है कल मेरी जगह कोई और भरोसेवला आदम आ गया तो तुम मेरा पता भी रादों आज घ्वे तुम मेरा पागल था लेकिन मैं, मैं तेरा बाप हूँ, बाप इन फाल तो बातों के लिए मेरे पास बिलकुल वक्त नहीं है मंगल धन्दे की बात करो मैंने गोरा की सब शर्ते माल ले हैं लाग दस लक बिजनस में वो इंटरेस्टेड नहीं मतलब? उसके यहां हर हफ़ते 50 किलो ब्राउन शूगर पैक होती है और वो उसी पार्टी के साथ बिजनस करना चाहता है जो उसका सारा माल खरीद ले मतलब यह के मुझसे पूछे बगएर तुमने हा कर दी तुमने सादा करने के लिए मुझे बेजाता ना मगर हम उन बेवकूव बेवपारियों में से नहीं है जो एक साथ इतना माल उठा सके और फिर उसे खापा सके एक बाद सुन ले पारे मंगल सीडियां गिन कर जाने का आदी नहीं है मैं लिफ्ट से जाना पसंद करता हूँ तुम्हारी लिफ्ट और तुम्हारा सौदा तुम्हें मुबारक हो हम तुम्हारी जबान की धार पर ना तो अपने आप को रख सकते हैं और ना ही अपने धंदे को गोरक को जबान तुमने दी है इसलिए धंदा तुम ही करोगे हम नहीं क्या बात है मंगल, लगता है आज तुम्हारा मूर कुछ उख़ा हुआ हुआ है पारिक जैसे जबान के कुछ आदमी के साथ तुम्हारा मूर ठेक रह सकता है, मेरा नहीं अन्याज ची उसका साथ छोड़ दिया है पेरी बात मानो, तुम्हे उसका साथ छोड़ दो मंगल, तुम्हें याद है, मैंने अपनी पहली मुलाकात में ही कहा था, कि मुझे साथी बदलने की आदत नहीं है मुझे पारिक मत समझे नरेशमा, उस दिन पहली बार जब तुम्हें देखा, तुम अच्छी लगी तुम चाहो तु जिन्दगी भार मेरी बीबी बनकर रह सकती हो मेरी बात पर गवार करना, मैं तुम्हार इंसार करूगा माँ, कहाओ, क्यों आया है यहाँ मैंने तुस्से कितनी बार कहा है, कि मुझे तेरी हराम की कभाई नहीं चाहिए फिर क्यों चला आता है मेरे दखमों पर नमक का चलिकाओ करने मेरा दिमाग खराब है में चलाता हूँ, मा का घर समझ के चला आता हूँ, यह जानती है भी कि मा, मा नहीं, पता नहीं क्यों ऐसा सुलू करती है मेरे साथ अरे मैं नहीं चाहता है, लोगों इंक सामने तुम हाथ फैलाए, भीक मांगे उनसे उनके जूटे बरतन माजते माजते तरी जिन्द की खिस्टा है, इसलिए आता हूँ के ले यह ले रख ले इसकी जगा मेहनत मज़ूरी से दो वक्त की रोती मुझे ला देता, तो मुझे फक्र होता कि मैं एक इमानदार बेटे की मा हूँ, लेकिन तुझे देखती हूँ, तो शर्मर अफसोस से मेरी आँख छुक जाती है तुझे इस बात का अफसोस है, कि तुझ मेरी मा है, और मुझे इससे भी ज़्यादा अफसोस है, कि मैं सालिम क्या ओलाद हूँ, जिसने तुझे बरजूम ढाय है सुन करने वाला, सुन करने के लिए मज़बूर था ऐसी कौन सी मजबूरी सी उसकी जिसने तुझे दर-दर की ठोकरे खाने पर मजबूर किया और मुझे मुझे हरामी का नाम देकर एक कुट्य की जिंदगी बसर करने पर मजबूर कर दिया । वो तेरी नजरों में मجबूर होगा। लेकिन मेरी नजरों में बहरा मुझरिम है वो। मुझरिम । तु है। जो जान भूच कर बेकुसर लोगों पर जुन धा रहा है। खुन बहा रहा है उनका। हुँ, बहा है खुन, और भी बहाओं को। इस दुनियन मुझे क्या दिया है, ठोकरे, नफरत, जलारत, इस दुनियने जो मुझे दिया है न, वो इस दुनिये को लटा रहा हूँ मैं, अब देख मा, मैं तरे से बहस करने नहीं है, मैं रुप्यादीने आयों रख ले नहीं चाहिए मुझे तेरे ये रुपी, आसे तेरा और मेरा कोई रिष्टा नहीं, चला जो यहां से, मैं कहती हूँ, चला जो यहां से, चला जो यहां से चता हूँ पता नहीं, ये कब सुद्रेगा, मैं क्या करू मा, मैं क्या करू, मैं क्या करू मा, तो ही पता मा लक्ष्मी, पहचाना मुझे, मैं हूँ धर्मा जिसके पाप कर सजा तुम आज तक भोगत रही हो मैंने जेल में सुना था कि तुम वहान की पगवान की षख रख कर तुम जिन्दा हो तुमने तो मुझे माफी का माखहوقर नहीं दीा राश्चित की साक में पछले तीस साल से चला उँ अग्या अग्याए नहीं की मुझे माफ किय जाया लेकिन हो सकेक, तुह इस बापी की जुली में माफी की भीक ढाल właśnie मुझे माफ परदो आप dinheiro, मुझे माफी मंग कर dispatch मुझे इतने बड़े बाप की भागी मत बना Itdhok तू पाप' की भागी कैसे बनेगी, लक्षमी आप की भागी तो मैं बन गया था तकिनाच, अजब भगन मुझे अपने पाफ के प्रस्चित का मुगा देदिया. लक्समाँ, लक्समाँ, जानते हैं, हमारे एक बेटा भी है? हाँ, जानता हूँ, उसी की सुरह देखकर तो मैं यह तुम्हारे पास पहुंचाऊं, और इहां कर यह भी देखा, कि मेरा अपना खून मुझे कोश रहा है, और इसमें उस बेचारे का क्या कुश्र। उसुर तुम मेरा है, मैं ही नफरत का बीजबोया है, सब मुझसे नफरत करते हैं, यह तक कि मेरे बहन कम हो, वो भी मुझसे नफरत करती है, कम हो आपसे नफरत नहीं करती, त्यार करती है, बहुत याद करती है आपको, क्या, च्या करी हो? हाँ, वो यही पास में रहती है सच कौन आया है? कम्वो, मेरी बैर बैया, बैया बैया, बैया कम हो, मेरी बैया कैसी है तू, कितने सानों के तुस्से दूर हुए तुझे देखने को आँखे दर्स गई थी, मेरी मैं भी हर पल तुम्हें याद करती थी, भैया मैं तुमसे मिलना चाहती थी बगर विजय के दिल में तुम्हारी ले नफरत मरते तम तक जिन्दा थी और शाय वो चायस भी थी किसी दिल मैंने तुमसे मिलने के कभी हिम्मत नहीं की तुम सब तु अपने अपने फर्स निभाते रहे लेकिन मैं मैं गलब फेमी के अंधिरो में भटकता रहा मुझे दूफ था कि कभी तुम लोग माफ नहीं करो बेर अच्टी ने मुझे माफ कर दिया मा मैंने तुसे कहा बेटा आँ बेटा आज मैं तुछे तेरे मामों से मिला दिया विक्रांत है इसका नाम मेरा बेटा अरे बेटे जीते रहो आज की रात मंगल की जिंदगी की आखरी रात बना दो डाइमन्ड कलब में बेटा वो अपनी मौत का इंतजार कर रहा है उसके वहां से निकलते ही उसे खत्म करता हूँ जाओ जाओ लाओ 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 झाल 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 झाल